दोस्तों, काफ़ी सारे लोग हमें पूछते हैं कि जब हम अपनी internet speed चेक करते हैं तो वो जो है internet speed forty M B P S, thirty M B P S की दिखाता है, लेकिन जब हम डाउनलोड करते हैं तो वो four M B P S, three M B P S की दिखाता है। और जो है वो ऐसा क्यों होता है, मतलब कि बिट और बाइट में अंतर क्या है। खास करके लोग हमें यही पूछते हैं कि भाई Mega bit Mega Bite में अंतर क्या है। तो आज की वीडियो में हमने आपको यही बताने की कोशिश की है कि भाई Mega bit और Mega Bite में अंतर क्या है। तो जो लोग जानते हैं Mega bit और Mega Bite का अंतर, वो लोग वीडियो को स्किप कर सकते हैं। जाते समय वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाइएगा, सभी के साथ शेयर ज़रूर करके जाइएगा। और जो लोग नहीं जानते, जानना चाहते हैं Mega bit और Mega Bite का डिफरेंस, तो वो लोग वीडियो में एंड तक बने रहे। और टेलीग्राम WhatsApp ग्रुप आप लोगों के लिए about page में है, आप जाके जुड़ सकते हो। फीमेल्स के लिए भी अलग से ग्रुप बनाए गए हैं, तो वो भी वहाँ पर जाके जुड़ सकते हैं। इस चैनल को ज़रूर सभी के साथ शेयर कर देना। मैं हूं आपका दोस्त Jitu Raj. चलिए शुरू करते हैं आज के इस नए एपिसोड को। और हाँ, लाइक करके जाना।
चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि unique videos की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लेना।
तो दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करने से पहले आ, मेरा वॉइस थोड़ा सा ख़राब आ सकता है, आपको कोल्ड है इसके लिए, तो उसके लिए क्षमा चाहूँगा। अब सबसे पहले हम लोग बिट को समझ लेते हैं कि बिट आ, क्या होता है। तो बिट का मतलब ये होता है स्मॉल यूनिट ऑफ डेटा या फिर स्मॉल यूनिट ऑफ storage, है ना। अब बिट में जो है नॉर्मली दो स्टेट्स होते हैं, या तो ऑन या तो ऑफ, या फिर आप आसान शब्दों में कह लो कहोगे तो बिट्स में बिट में जो है वो दो वैल्यू होती है, या तो ज़ीरो या तो वन, है ना। अब हमें जो है काफ़ी ज़्यादा जो है storage रखना होता है, तो उसके लिए जो है बिट तो हमारे काम आने वाला नहीं है, है ना। तो बिट में क्योंकि दो ही स्टेट्स है, तो दो ही वैल्यूज़ है, है ना, तो ये हमारे कुछ ज़्यादा इतना काम आने वाला नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, बिट से ऊपर वाली कोई चीज़ देखेंगे। तो बिट से ऊपर वाली चीज़ जब हम देखेंगे तो उसमें आता है बाइट, है ना। अब बाइट जो होता है, बाइट में फिर आपको आठ बिट का कलेक्शन मिलेगा। बिट एक अकेला है जिसमें दो स्टेट्स है, है ना, दो वैल्यू है, लेकिन उसी जगह पे अगर आप बाइट की और देखोगे तो बाइट में जो है आठ बिट्स का कलेक्शन है, है ना, यानी कि टोटल सोलह वैल्यूज़ हो जाती है और सोलह स्टेट्स हो जाते हैं, है ना। तो ये हो गया आपका बाइट। उसके ऊपर अगर हमें बाइट भी नहीं होता तो उसके बाद फिर आगे, आगे गीगा बाइट आता है, टेरा बाइट आता है, एक्सा बाइट आता है, पेटा बाइट आता है। मतलब हम अपने सिचुएशन के हिसाब से जो है और भी ऊपर ऊपर देखते जाते हैं, लेकिन फ़िलहाल हम यहाँ पर बिट और बाइट की बात करेंगे, है ना। Mega bit Mega Bite की जो है हम यहाँ पर बात करेंगे। अब BIT में होता क्या है कि आप अपनी अपनी जो internet speed देखते हो, नॉर्मली जब आप अपनी इंटरनेट की स्पीड देखते हो, सबसे ज़्यादा बड़ा कन्फ्यूजन तो वहीं पर होता है, बहुत सारे लोग इसीलिए पूछते हैं, है ना। तो BIT जो होता है, आपकी जो internet speed जब आप चेक कर रहे होते हो, वहाँ पे दो चीज़ें आपको सबसे पहले तो यहाँ पे ध्यान देनी है। जब आप अपना नेट चेक करते हो, internet speed चेक करते हो, तो वहाँ पे एम बी पी एस जो लिखा हुआ आता है, वहाँ पर जो है ना, अगर वो आपको स्मॉल में लिखा हुआ आ रहा है, एम बी जो स्मॉल में लिखा हुआ आ रहा है, तो वो आपकी स्पीड जो है वो आपको BIT में दिखा रहा है। और अगर आप वहाँ पर एम और बी को कैपिटल में देख पा रहे हो तो वो आपकी स्पीड को Bite में दिखा रहा है। अब मैंने आपको ये चीज़ तो क्लियर कर दी कि BIT में दो स्टेट्स होते हैं और Bite में आठ BIT का कलेक्शन होता है, है ना। तो कुल मिला के जो है अब Bite है तो Bite में जो है आठ बिट्स होते हैं और BIT अपने आप में एक अकेला है, है ना। तो अब जब आप इंटरनेट की स्पीड देखते हो अपनी, तो इंटरनेट वाले भाई बोलते हैं अरे हाँ ये, ये एम बी पी एस, चालीस एम बी पी एस, पचास एम बी पी एस, तीस एम बी पी एस, मतलब इतनी हमारी स्पीड है, इतनी स्पीड से आप मतलब डेटा डाउनलोड कर पाओगे। तब आप लोग क्या समझते हो कि भाई चलो तीस एम बी पी एस की जो है मेरी स्पीड है और मेरी फाइल भी तीस एम बी की है, तो मैं जो है इसको आसानी से तीस एम बी पी एस की स्पीड और तीस एम बी पी एस की डाउनलोडिंग मतलब मेरी फाइल है तो वो एक सेकेंड में डाउनलोड हो जानी चाहिए, क्योंकि एम बी पी एस मतलब ये एक सेकेंड में जो है चल रही है, मेरा मेरा मतलब नेट इतना फास्ट चल रहा है, तो मैं ये तीस एम बी की जो फाइल है वो तुरंत डाउनलोड करूँगा। लेकिन ऐसा होता नहीं है। ऐसा होता है कि जब आप उस तीस एम बी पी एस की फाइल, तीस एम बी की जो फाइल को डाउनलोड करने जाते हो, तो वहाँ पर आपको डाउनलोडिंग स्पीड दिखाएगा तीन एम बी, तीन एम बी पी एस, मतलब three M B P S, four M B P S, है ना, इससे ज़्यादा नहीं दिखाएगा। क्यों? क्योंकि आपकी जो internet speed जो होती है वो होती है एम बी पी एस, यानी कि Bite में आपको दिखा रही होती है, मतलब कि तीस बिट्स में, सॉरी तीस, ती, थर्टी बिट्स में जो है आपको वो आपकी स्पीड दिख रही होती है। लेकिन जब आप कोई फाइल डाउनलोड कर रहे हो तो वो फाइल जो होती है वो बाइट्स में होती है, है ना। जो फाइल है आपकी वो थर्टी बाइट्स में है। अब BIT और Bite का मतलब आप समझ गए हो, है ना। अब आप अगर इंटरनेट इंटरनेट की स्पीड जो है आपकी बिट्स में है और अगर आप कोई फाइल डाउनलोड कर रहे हो वो Bite में है, तो डिफरेंस होगा ज़रूर, है ना। अब आप जो है BIT से अगर अपनी स्पीड चला रहे हो और Bite वाली फ़ाइल कोई डाउनलोड कर रहे हो, मतलब अपनी जो फाइल है आप उसको जो है आ, मतलब वो फाइल जो है वो थर्टी मेगाबाइट की है, तो आप वो फाइल को जो है डाउनलोड कर रहे हो और वो फाइल जो है आप जब डाउनलोड करोगे तो वो आपको सेम स्पीड नहीं दिखाएगा, वो आपको जो है चार एम बी पी एस की दिखाएगा या फिर तीन एम बी पी एस की दिखाएगा आपकी जो इंटरनेट की एक्चुअल स्पीड है।
थर्टी एम बी पी एस उससे आठ गुना कम, है ना। क्यों? क्योंकि आप जो स्पीड देख रहे हो वो बिट्स में देख रहे हो और जो फाइल डाउनलोड कर रहे हो वो बाइट्स में कर रहे हो। अब यहाँ पर जब इंटरनेट की बात हो गई तो बिट्स में हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं कि भाई बिट्स में है, लेकिन वही बात अगर स्टोरेज की करोगे या आ, आ, मतलब आपकी कोई फाइल की करोगे तो वो जो है बाइट में कैलकुलेट होता है, है ना। इसीलिए जो है वहाँ पर जो डाउनलोडिंग स्पीड होती है, नॉर्मली जो इंटरनेट स्पीड होती है उससे जो है आपको आठ गुना कम ही दिखाई देती है। तो कुल मिला के आप ये चीज़ से कंफ्यूज ना हो कि भाई मेरी आ, मतलब internet speed तो अभी चालीस एम बी पी एस की थी, अब मैं जब डाउनलोड कर रहा हूँ तो वो पाँच एम बी पी एस की दिखा रहा है, तो ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसीलिए होता है कि आप जो है internet speed देख पा रहे हो वो एम बी पी एस यानी कि बिट्स में देख पा रहे हो, लेकिन अगर आप जब वो डाउनलोड कर रहे हो, किसी फाइल को आप डाउनलोड कर रहे हो तो वो बाइट वाली फाइल डाउनलोड हो रही है, तो वहाँ पर जो वो फाइल है, मैं आपको आसान शब्दों में कहा मतलब समझा रहा हूँ यहाँ पर, टेक्निकल अगर भाषा में यहाँ पर समझाने जाऊँगा तो बहुत सारे बेसिक यूजर्स को समझ में नहीं आएगा, इसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा आसान शब्दों में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि यहाँ पर जो फाइल होगी वो आपकी बाइट्स में होगी, तो वो जो है आठ गुना आपका इंटरनेट आपको कम दिखाई देगा, तो आपकी स्पीड जो है सही ही है, है ना। ऐसा नहीं है कि आपको जो है आ, मतलब आपका जो इंटरनेट स्पीड प्रोवाइडर है उसने जो है कुछ आ, मतलब झोल किया है। हाँ, झोल तो उस बा उस उस समय का होगा जब वो आपको बता रहा है कि आपकी जो internet speed है वो बाइट्स में है। अगर वो बता रहा है आपको कि हाँ भाई आपकी जो internet speed है वो 40 एम बी पी एस यानी कि 40 मेगाबाइट्स में चल रही है, है ना, तब उस समय पर आप उस पर ज़रूर क्वेश्चन कर सकते हो, है ना, उसको ज़रूर क्वेश्चन कर सकते हो। तो आप जब भी अपना ब्रॉडबैंड लगाते हो या इंटरनेट लगाते हो, लगवाते हो, जो भी है आप अपने घर में जब लगवाते हो, वाईफाई कनेक्शन लगाते हो, तो आपको इंटरनेट कनेक्शन वाले से ये पूछना है कि मेरी जो internet speed है भाई वो आ, मतलब डाउनलोडिंग स्पीड है वो आ, मतलब कितने बाइट्स में है डाउनलोडिंग स्पीड, या फिर internet speed मेरी कितने बाइट्स में है, मेगा बिट्स में आप दिखा रहे हो या फिर मेगा बाइट्स में दिखा रहे हो। वैसे तो आप भी देख सकते हो, मैंने आपको जैसे स्टार्टिंग में ही कहा कि एम बी और एम बी, मतलब जो एम बी आपको स्मॉल में दिखा रहा है तो वो बिट में है, और जो एम बी आपको बिग मतलब कैपिटल में दिखा रहा है, है ना, कैपिटल में दिखा रहा है वो है आपका एम बी पी एस मतलब कि Mega Bite. तो ये चीज़ है, ये सारे जो कन्फ्यूजन है वो आपको जो है समझने होंगे, है ना। आपका जो इंटरनेट है, आप जो इंटरनेट देख रहे हो, मतलब जो इंटरनेट की स्पीड है, एक्चुअल स्पीड और डाउनलोडिंग स्पीड, वो क्यों डिफरेंट डिफरेंस रहती है और क्यों मतलब बिट और बाइट में जो है डिफरेंस है, क्या डिफरेंस है, ये आपको जो है सिंपल सी भाषा में मैंने समझाने की कोशिश की है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को बिट और बाइट का जो कन्फ्यूजन है वो क्लियर हो चुका होगा। इससे ऊपर और भी होता है, जैसे गीगाबाइट है, टेराबाइट है, जैसे मैंने कहा हेक्साबाइट है, पेटाबाइट है, बहुत सारे जो है वो इससे ऊपर भी आते हैं, लेकिन हमें जो है यहाँ पर अब फिलहाल जो है बिट्स और बाइट्स में जो है बात करना था। तो ये जो कन्फ्यूजन था वो आप लोगों का क्लियर हो चुका होगा। बिट जो होता है वो नॉर्मली आप जब अपना इंटरनेट चेक करते हो या फिर जो आपकी इंटरनेट की स्पीड चेक करते हो, उसके लिए जो है आप देख सकते हो। और बाइट की जहाँ तक बात है तो स्टोरेज फाइल्स वगैरह में जो है आप अपनी फाइल मतलब बाइट को जो है कैलकुलेट कर सकते हो, है ना। इसीलिए जो है आपकी internet speed और डाउनलोडिंग स्पीड थोड़ी जो है डिफरेंस होती है, है ना। आपको उससे जो है कैलकुलेट करना है। बिट में जो है दो स्टेट्स होती है, दो वैल्यूज़ होती है, उसी जगह पर बाइट जो होता है उसमें आठ बिट्स होते हैं और उसमें जो है मतलब कुल मिला के सोलह जो है स्टेट्स या सोलह वैल्यूज़ हो जाती है, है ना, अगर आप इस तरह से कैलकुलेट करोगे तो। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। ज़रूर वीडियो को सभी के साथ शेयर करें ताकि ये जो इंटरनेट का जो कन्फ्यूजन है सभी के साथ जो है सॉल्व हो जाए। और Telegram WhatsApp group about page में आप जाके ग्रुप ग्रुप में जुड़ सकते हो। फीमेल्स के लिए भी अलग से ग्रुप बनाए गए हैं तो वो भी वहाँ पे जाके जुड़ सकते हैं। मिलूंगा मैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।